हेलो दोस्तों मैं हूँ अनू और मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल कित्स लर्णिंग में दोस्तों आज हम सिखाएंगे छोटे बच्चों को लिखना कैसा सिखाएं क्या है न कि जब हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं दो से तीन साल के जब वो बातों को अच मैं बताया था आज की वीडियो में हम बताएंगे कि छोटे बच्चों को लिखना कैसा सिखाएं देए उन्लोग को लिखने से पहले प्लोग को थोड़ा से हम सीखाना होता है में इस लाइन को करना ही सिखाया जाता है अब यह सिखाने के लिए देखे छोटा बच्चा है तो अगर मुझसे यह नहीं कहेंगे कि चलो पढ़ो और वो पढ़ने लगेगा उसको हम कहेंगे चलो आज कोई गेम खेलते हैं और हम लोग गेम में ही उसको सिखाएंगे तो आज जो वीडियो है म तो स्टार्ट करते हैं अपना आप देख रहा होंगे कि यह है हमारी पिक्चर आपको सामने एक फ्लावर दिख रहा होगा और उसके नीचे से कुछ डॉट डॉट की टूटी डूटी लाइने दिख रही होंगे जो सीधे नीचे जा रही है यह लाइने आपको एकदम जमीन से टुटी से तचकरती होई दिखेंगे जहां पर छोटी छोटी घहां सुगी हुई है अब यह सब दिखा कर बच्चे से आप कहेंगे कि इन टूटी टूटी से अथे जैस्टेुटार मिलाना है्याद सी Chief जमीन से टच कर आओ तो यह तरीका अपना सकते हैं बच्चों को एक बादल बनाएंगे देखते हैं आपकी यहां पर एक बादल है और उसका एक smiley face बना हुगा है यह smiley face इसलिए बना हुगा है क्योंकि बच्चों को यह smiley face बहुत अच्छा लगता है और बादल भी बहुत अच्छा लगते हैं तो बच्चों से हम कहेंगे कि यह बादल बारिश कर रहे हैं और इनके बारिश की जो बूंदे हैं वो एक line की सेरियल वाइस इस line के रुप में नीचे गिर रही हैं है अब यह नीचे तो गिर रही है तो इन सब line को मिलाते हुए हम एक लमबी line बनाएंगे यह line को मिलाते हुए तूटी तूटी लाइन है बीच में तूट गई है इन सारी लाइनों को हम मिलाते हुए नीचे लेके जाएंगे और ये बच्चों का एक इंट्रस्टिंग गेम बन जाएगा ठीक है तो आप ये सब वहां बैठ के करवाईएगा नहीं तो बच्चे हैं इधर उधर करके वह ल स्लिपिंग लाइन है और बारिश हो रही है जब बारिश की बूंदे थोड़ा समयने स्टैंडिंग लाइन में दिखाया इसलिए ये बारिश की बूंदे ऊपर से नीचे आती है तो वह इसी फॉर्म में आती है जब उपर से नीचे आ रही है तो वह ऐसे आ रही है और आकर कि ऐसे जमीन पर बहने लगती है तो आप यह भी और यह भी दोनों साथ साथ करवा सकते हैं यह सारी लाइनों को आप मिलाते हुए यह एक साइड में लेके जाएंगे ऐसे कहेंगे कि बच्चों इन सब को लाइनों को मिलाते हुए आप लेके चलों अब यह रहा आपका sleeping line next हम चलते हैं बच्चों को सिखाना है हमको sleeping line एक और तरीके से यह चीज आप देख रहे हैं पैचान भी रहे होंगे यह क्या है यह लखड़ी की यह यह लोहे की बनी हुए एक सीड़ी होती है लैड़र जिसकी बीच में यह पतली-पतली डंडिया लगी होती है इस पे लोग च अब इसमें भी करवाएंगे यह तरीका है sleeping line सिखाने का आप बच्चे से यह नहीं कहेंगे कि आप पढ़ रहे हो कहेंगे यह हमारे गेम है आपको इन सब को मिला मिला करके एक object त्यार करना है अब चलते हैं हम नंबर कांटिंग सिखाने हैं बच्चे को ऐसे दो कलर के circle बन इस circle को इस से मिलाना है इस circle को इस से मिलाना है इस से आसे करते हुए हम बच्चे को number शिखाएंगे ऐसे करते करते हैं आप चहाए तो आगे भी मैंने circle बनाया हुगा इसमें उनसे trace करवा सकते हैं दूसरा एक और तरीका है again मैंने वही number counting के लिए bottle बनाया smiley face का फिर मैंने यहां पर पानी की बूंदों के drop के form में कर दिया है अब यहां पर आप क्या करेंगे कि बच्चों को एक एक drop का number देंगे count करने के लिए जैसे अगर यह 1 है यहां पर 2 है वैसे ही 3, 4, 5 यहां पर शिखाएंगे 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 तो यह बच्चे से उसमें इसके अंदर नमबर लिखाएंगे और फिर बच्चे से कहेंगे कि इसको count करो कितने drops बादल से नीचे गिर रहा हैं तो बच्चे आपको count करके बताएंगे अब अभी तक pressing हमने सीखा और मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ तब तक आप बच्चे को यह करवाईए और घर पर बच्चे को बिजी रखिए अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करिएगा थैंक यू